जय हिंद दोस्तों, मैं Sp sir आप सभी मित्रों का sadashiv coaching classes के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों deled B T C second semester complete mathematics section के अंतर्गत दोस्तों आप सभी मित्रों का पहला चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। यानी दोस्तों आज की क्लास में चैप्टर दूसरा व्यंजकों में प्रयुक्त जोड़ घटाना गुणा तथा भाग के संकेतों तथा कोष्ठकों का सरलीकरण प्रारंभ हो रहा है, जिसका दोस्तों यह लेक्चर कौन सा होगा, पहला होगा। दोस्तों अभी तक जितना भी मैंने deled second semester mathematics section के अंतर्गत आपको सिखाया है, यदि आपने अभी तक नहीं सीखा है और सीखना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए प्लेलिस्ट बनी है जिसका नाम है deled second semester maths दो हज़ार चौबीस, इस नाम से प्लेलिस्ट बनी। जैसे दोस्तों आप जाएंगे उस पर क्लिक करेंगे तो आप सभी मित्रों को जितने भी लेक्चर मैंने प्रोवाइड करे हैं सीरियल से देखने के लिए मिल जाएंगे और सभी लेक्चर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप आसानी से देख पाएंगे। दोस्तों जो चैप्टर सेकेंड है बहुत ही अच्छा चैप्टर, बहुत ही आसान चैप्टर है, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। क्या कह रहा है, व्यंजकों में जोड़ घटाना गुणा तथा भाग के संकेतों तथा कोष्ठकों का सरलीकरण। इस चैप्टर से दोस्तों आपके एग्जाम में दो नंबर से लगाकर तीन नंबर तक का पूछा जा सकता है, इसलिए दोस्तों अच्छा चैप्टर है। कोष्ठकों का सरलीकरण मतलब इसमें आपका दोस्तों जो बॉडमास होता है उससे संबंधित प्रश्न दोस्तों आप लगाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम आज की क्लास में जोड़ पर व्यंजकों का जोड़ कैसे करते हैं, कैसे प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे, उस पर दोस्तों हम चर्चा करेंगे, ठीक है। उसके पहले दोस्तों आप जानिए, सबसे पहले सजातीय सजातीय पद, लाइक टर्म, सजातीय पद क्या होते हैं इस पे दोस्तों चर्चा करते हैं, ठीक है। इसके बाद जानेंगे विजातीय पद, अनलाइक टर्म। तो बहुत ध्यान समझिएगा, सजातीय पद दोस्तों क्या होते हैं। दोस्तों जैसे लिखा हो x और इधर लिखा हो टू एक्स, ठीक है, x तथा टू एक्स लिखा हो। अब इसमें हमें सजातीय पद छांटना है, x to x बताना ये दोनों सजातीय पद हैं, ये पहला पद है, ये दूसरा पद है, कैसे पद है, सजातीय की विजातीय पद है। एक सजातीय पद होता है, उसका दोस्तों विजातीय पद, विजातीय पद, ठीक है। अब हमें बताना x और कामा टू एक्स ये सजातीय पद की विजातीय पद है, ये बताना है। पर इससे पहले भी एक चीज जाननी है आपको, चर राशियाँ, variables क्या होते हैं। तो दोस्तों जो variable होते हैं, चर राशियां जो होती हैं, इनकी वैल्यू दोस्तों हमें पता नहीं होती, इनका मान जो होता है फिक्स नहीं होता है। जैसे X Y Z, X Y Z और भी दोस्तों हो सकते हैं भाई। जैसे आपसे कह दे, ध्यान समझना, जैसे आपसे कह दे कि बीस पेनों का मूल्य सौ रुपये है। क्या कहा आपसे, बीस जो पेन है वो सौ रुपये के मिलते हैं।
तो बताओ एक पेन का मूल्य कितने का होगा, बताइए। तो एक पेन कितने का होगा? तो आप मानते हैं, माना एक पेन का मूल्य एक्स रुपए है, मानते कि नहीं मानते हैं? माना एक पेन का मूल्य एक्स रुपए है, तो क्या करेंगे, यहां से सौ को बीस से भाग करेंगे, सौ को बीस से भाग करेंगे तो पांच रुपए का एक पेन आ जाएगा। ठीक है, समझ गए कि नहीं समझ गए? इतनी बात समझ में आई कि नहीं समझ में? अब पता चला आप कॉपी खरीदने गए तो बताया गया आपसे कि जो दस कॉपी जब आप खरीदते हैं, दस कॉपी जब आप खरीदते हैं तो आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे। दस कॉपी खरीदेंगे तो आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे। ठीक है, दस कॉपी जब आपने खरीदा तो दो सौ रुपये आपको देने पड़े। तो आपसे जानना चाहता कि एक कॉपी का मूल्य बताइए, तो एक कॉपी का मूल्य बताइए। तो दोस्तों आप क्या कहते हैं, मानेंगे एक कॉपी का मूल्य एक्स रुपये है। तो दोस्तों एक कॉपी का मूल्य वहां भी आपने एक्स रुपये माना, और क्या करेंगे दो सौ को आप दो सौ को दस से भाग करेंगे, कितना आएगा, बीस रुपये आएगा। कितना आएगा, बीस रुपये। बीस रुपये। यहाँ कितना आया दोस्तों, पांच रुपये आया था। तो यहाँ बीस रुपये, यहाँ पांच रुपये आया। यहाँ एक कॉपी का मूल्य बीस रुपये, उसको भी आपने एक्स माना और यहाँ भी आपने एक्स माना। तो देखिए क्या दोनों जगह एक्स है। इस इस प्रश्न के हिसाब से एक्स की वैल्यू पांच आई है और इस प्रश्न के हिसाब से एक्स की वैल्यू दोस्तों बीस आई। देखिए एक्स ही है पर इसका मान बदल रहा है। समझ पाए कि नहीं? मैं जो समझाने का प्रयास कर रहा हूं आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे? यानी कि जो variable होते हैं, जो चर राशियां होती हैं, उनके जो मान होते हैं लगातार परिवर्तित होते रहते हैं। मतलब एक्स वाई जेड की वैल्यू फिक्स नहीं होती कि एक्स का मान यदि एक बार पांच आ गया तो हमेशा पांच ही रहेगा, एक बार दस आ गया तो हमेशा दस ही रहेगा, बीस आ गया तो बीस ही रहेगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। एक्स वाई जेड इनके मान लगातार परिवर्तित होते रहते हैं, वो हमारी चर राशियां कहलाती हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब दोस्तों हम बात करते हैं अचर राशियां, constant क्या होते हैं, अचर राशियां। ठीक है, अचर राशियां। तो दोस्तों इनकी वैल्यू फिक्स्ड होती है। फिक्स्ड होने क्या होता है सर, एक दो तीन चार पाँच, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार पाँच, ऐसे दोस्तों ये फिक्स होते हैं। मतलब जिनके द्वारा हम वस्तुओं को गिन सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, वो हमारी अचर राशियां होंगी, constant होंगे। मतलब इनकी वैल्यू फिक्स होती है, एक दो तीन चार पाँच ही है। जब नंबर लिखा होगा तो दोस्तों वो हमारा क्या होगा, अचर होगा। और जब X Y Z A B C D इस तरीके से दोस्तों लिखा होगा वो हमारा चर होगा। ठीक है, तो चर अचर समझ गए, variable एंड constant समझ गए कि नहीं समझ गए? मुझे उम्मीद है कि आप variable constant समझ चुके होंगे। अब बात करते हैं सजातीय पद। मैंने यहाँ पर दो पद लिखे, एक एक्स लिखा और दूसरा पद क्या, टू एक्स लिखा। आपको जब भी सजातीय पद देखना है, सजातीय मतलब देखने में एक जैसे हो। क्या देखने में एक जैसा हो? मैंने कहा सजातीय पद का मतलब देखने में में एक जैसे लगे, और देखने में एक जैसे का दोस्तों मतलब क्या है, जो variable है, जो चर राशियां हैं वो समान होनी चाहिए।
जो variable है, जो चर राशियां हैं वो समान होनी चाहिए और उसकी घात भी दोस्तों समान होनी चाहिए। मतलब variable तो समान हो भी और उसकी घात भी समान। जैसे यहाँ पर क्या है, यहाँ x है, मैं पूछूं यहाँ x की कितनी पावर है तो आप बताएंगे सर एक है। यहाँ x की कितनी पावर एक, जब कोई घात नहीं लगी तो एक माना जाएगा। या देखिए यहाँ भी x है, यहाँ भी x, तो variable समान है। variable समान होने के साथ साथ उसकी पावर भी समान होनी चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में ये variable जुड़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं। जब समान मतलब सजातीय पद ही जुड़ेंगे, सजातीय पद ही घटेंगे। बहुत ध्यान समझिएगा, सजातीय पद ही जो लाइक टर्म होंगे वही दोस्तों क्या जुड़ सकते हैं, वही हमारे घट सकते हैं। जैसे तो ये सजाती, ये दोनों पद कैसे सजाती है, अगला लिख दें हम एक्स स्क्वायर या फाइव एक्स स्क्वायर और इधर x लिख दें। अब मैं आपसे जानना चाहता हूं ये कैसे दोनों पद हैं। तो देखिए यहाँ पर दो पद हो गए, ये फाइव एक्स स्क्वायर, दूसरा पद दोस्तों x है। अब ये कैसे पद है, तो दोस्तों मैंने क्या था, चर समान होने चाहिए। तो देखिए चर यहाँ भी x यहाँ भी x, चर तो समान है, यहाँ भी x है यहाँ भी x, चर तो समान है, पर इसकी घात भी समान होनी चाहिए। यहां घात देखिए दो है x की, यहां घात कितनी एक, जब कोई घात नहीं एक है, तो ये ऐसी कंडीशन में इनको जोड़ने के लिए कहेगा तो आप इनको जोड़ नहीं सकते हैं, इनको आप जोड़ नहीं सकते हैं। ये कर सकते हैं कि इसमें आप कॉमन ले सकते हैं। जैसे आप सोचिए इसे जोड़कर हम क्या लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर x था और यहाँ पर क्या टू एक्स है, तो पावर वन तो हाई है, इसको यदि हम जोड़ने के लिए कहें तो x और टू एक्स कितना थ्री एक्स हो जाएगा। पर इसको जैसे five x square plus x है तो इसको हम सिक्स एक्स स्क्वायर नहीं लिख सकते या सिक्स एक्स हम नहीं लिख सकते, ना ये लिख सकते ना ना ये लिख सकते हैं। सिर्फ इसको दोस्तों हम थोड़ा और सरल करके इसमें कॉमन लेके हम इसको ये लिख सकते हैं, क्या x common ले लेंगे तो फाइव एक्स बचेगा प्लस वन हो जाएगा, ये कर सकते हैं। भाई x common लिया यानी कि x से इसको भाग करेंगे तो एक्स स्क्वायर को x से भाग करेंगे x ही बचेगा, और x को x से भाग करेंगे तो वन ही तो बचेगा। तो कॉमन लेके इस तरीके से तो कर सकते हैं, पर इनको हम जोड़ नहीं सकते, मतलब समजातीय पद ही घटेंगे, सजातीय पद ही जुड़ेंगे। बात समझ पाए कि नहीं समझ पाए? यानी कि देखने में जो एक जैसे लगेंगे उन्हीं के साथ काम होगा। जैसे लिखा हो थ्री एक्स प्लस का फाइव वाई और प्लस का सेवन एक्स, ये लिखा हो। अब three x plus five y plus seven x है। अब इसको सरल करना भाई, जैसे कहते हैं को सरल कीजिए, तो आपको देखना है जो सजातीय पद उनको साथ में रखेंगे। थ्री एक्स हो गया, यहाँ पर प्लस का सेवन वाई सेवन एक्स हो गया, इसको साथ में कर लिया, सजातीय पद हो गया साथ में कर लिया, प्लस का फाइव वाई बाद में कर दिया। अब देखिए ये variable सेम है, यहाँ x की पावर एक, यहाँ x की पावर एक, सजातीय पद हो गए, देखने में एक जैसे हैं, तो इनको जोड़ के लिख सकते हैं तीन और सात दस एक्स लिख सकते हैं प्लस फाइव वाई। अब ये और नहीं सॉल्व हो सकते हैं, सोचो इनको हम जोड़ दे, जोड़ के नहीं लिख सकते, इसमें कॉमन मिल जाएगा, जैसे दस है पाँच है, कॉमन मिल रहा तो कॉमन ले लेंगे, और कॉमन नहीं भी मिलता तो यही आंसर आ जाता हमारा। यहाँ कॉमन तो फाइव आ जाएगा, तो कितना फाइव एक्स प्लस का वाई हो जाएगा, ये हमारा आंसर आ जाएगा। बात समझ पाए कि नहीं समझ पाए? पर क्यों नहीं जुड़े, क्योंकि टेन एक्स प्लस का फाइव वाई ये दोस्तों हमारे कैसे पद हैं, टेन एक्स और फाइव वाई ये दोनों पद हमारे विजातीय पद हैं। देखिए अलग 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 जाति के हैं, विजाति अलग, मतलब यहाँ क्या जाति इसकी एक्स है, यहाँ वाई, यहाँ variable एक्स है, यहाँ variable कितना है वाई।
यहाँ चर राशि x है, यहाँ चर राशि कितनी y है। तो variable यदि अलग होंगे, variable देखने में एक जैसे नहीं है तब भी तो ना जुड़ेंगे ना घटेंगे, और यदि variable देखने में एक जैसे लगते हैं तो आपको उनकी घातों को मैच करना होगा। यदि घात सेम होंगी, पावर यदि सेम होंगी तभी वो जुड़ सकते हैं, तभी वो घट सकते हैं। बात समझ पाए कि नहीं समझ पाए? तो ऐसे प्रश्न छांटने के लिए भी याद, निम्नलिखित में से कौन सा विजातीय पद है। जैसे अच्छा, जैसे फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स और प्लस का टू एक्स स्क्वायर लिखा हो, ठीक है, फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का seven x plus two x square लिखा हो। अब देखिए इसको सरल करना हमें, तो सरल करना आपको पता है फाइव एक्स स्क्वायर है और प्लस का टू एक्स स्क्वायर इसको एक साथ में कर लिया और माइनस का सेवन एक्स बाहर कर दिया। क्यों? क्योंकि देखिए ये ये इनसे यदि हम तुलना करें तो ये विजातीय पद है, variable तो सेम है पर उसकी घात अलग है, और जब घात अलग होगी तो एक साथ जुड़ना घट सकते हैं। यानी दोस्तों क्या हो जाएगा, पाँच दो सात एक्स स्क्वायर और माइनस का कितना, पाँच दो सात सात एक्स हो जाएगा। क्या सात एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स हो जाएगा, यानी यहाँ से यदि हम सात एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस वन ये हमारा आंसर आएगा। पर इनको सॉल्व करके ये पता चला कि चौदह एक्स स्क्वायर या चौदह एक्स लिख लें, ये नहीं लिख सकते, या खाली एक्स स्क्वायर लिख दें या खाली एक्स लिख दें, ये हम नहीं लिख सकते। बात समझ पाए कि नहीं समझ पाए? तो मुझे उम्मीद है कि समझ सजाती विजाती पद समझ पाए। जब देखने में एक जैसे लगे, variable सेम हो तो उनकी घातें भी सेम होंगी, तभी वो जुड़ेंगे, वही तभी वो घटेंगे। ऐसे ही पद हमारे सजातीय पद कहलाएंगे। और जब देखने में एक जैसे नहीं लगेंगे तो वो हमारे सजातीय पद नहीं कहलाएंगे। ठीक है, जैसे और लिख के देता हूं, देखिए जैसे लिखा हो थ्री एक्स प्लस का seven y, three x plus का सेवन वाई। अब देखिए दोनों कैसे पद है, विजातीय पद। जैसे सॉल्व करने पर कहीं पर ऐसा आ जाता तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। जब प्रश्न को सॉल्व करो लास्ट में three x plus seven y आ गया या एक्स वाई प्लस वाई आ गया तो दोस्तों वही आंसर हो जाएगा। अच्छा, एक्स के जो पड़ोस में लिखा होता है दोस्तों उसको गुणांक बोलते हैं, कोफिशिएंट बोलते हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स। जैसे यहां लिखा y के पड़ोस में तो कोफिशिएंट ऑफ y, y का गुणांक बोलते हैं। तो गुणांक कोई भी हो उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। ठीक है, गुणांक कैसा भी है, प्लस का हो या माइनस का, जैसे लिखा हो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का सेवन एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स। अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक पूछेंगे तो माइनस वन, जब कुछ नहीं तो माइनस वन। यहाँ पूछेंगे एक्स का कोफिशिएंट कितना तो बताओगे माइनस थ्री। यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना सेवन, यहाँ एक्स का गुणांक कितना फाइव है। इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो सजातीय पदों को एक साथ में कर सकते। देखिए माइनस का एक्स स्क्वायर एक साथ में यहाँ आ गया और प्लस का सेवन एक्स स्क्वायर एक साथ में आ गया, प्लस का फाइव एक्स यहाँ पर है और माइनस का थ्री एक्स यहाँ पर। अब ये ये दोनों सजाती, ये दोनों सजाती एक ही जैसे लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर है, देखिए यहाँ भी एक्स, यहाँ भी एक्स, यहाँ भी एक्स, यहाँ है, सब जगह एक्स, पर यहाँ x की घात दो, यहाँ x की घात दो, इसलिए सजाती एक जैसे हैं। यहाँ x की घात एक, यहाँ x की घात एक, इसलिए इन दोनों को सॉल्व करेंगे, इन दोनों को सॉल्व करेंगे। तो इन दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स स्क्वायर यानी कितना सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर दोस्तों कितना आएगा प्लस का टू एक्स हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ से फिर आगे हम कॉमन मिल ले सकते हैं, टू एक्स कॉमन मिल गया तो कितना आ जाएगा थ्री एक्स प्लस का वन, ये हमारा आंसर आएगा। इस तरीके से दोस्तों हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नोट कर लिया ना, समझ गए। चलिए मेन चीज़ को समझना ही अच्छे से था, एक बार दिमाग में बैठ जाएगा तो एक गड़बड़ी नहीं होगी। अब मैं एक प्रश्न लेता हूं, प्रश्न के माध्यम से भी देखिएगा बहुत ध्यान से। इस चैप्टर का पहला प्रश्न ये दोस्तों किस टाइप के प्रश्न, व्यंजकों के जोड़ पर आधारित प्रश्न, व्यंजकों, ठीक है, व्यंजकों के जोड़ पर आधारित प्रश्न है। आज की क्लास में जैसे आपसे कहता थ्री एक्स प्लस का फाइव वाई तथा टू एक्स प्लस का सेवन वाई को जोड़िए, को जोड़िए। तो ध्यान समझिए कैसे जोड़ेंगे। क्या कह रहा है, three x plus five y तथा को जोड़िए, क्या है, इसे तथा की जगह प्लस लगा लेंगे और टू एक्स प्लस का सेवन वाई हो जाएगा। आपको मैंने अभी बताया था जो देखने में एक जैसे लेकिन पास पास कर लें। तो देखिए थ्री एक्स यहाँ पर है इसको और प्लस का टू एक्स इसको एक साथ में कर लेते हैं, प्लस का फाइव वाई हो गया और प्लस का सेवन वाई इसको साथ में कर लेते हैं। अब ध्यान समझिए, बहुत आसान है। अब इनको इनको सॉल्व कर लें, इनको इनको सॉल्व कर लें, तो three x plus two x कितना फाइव एक्स हो गया, प्लस का पाँच और सात बारह, बारह वाई हो गया। ठीक है, आप देखिए इसमें कुछ कॉमन भी नहीं मिल रहा है, तो यही हमारा फाइनल आंसर आएगा। और अब इसके आगे सॉल्व नहीं हो सकता क्योंकि देखिए यहाँ x यहाँ y विजातीय पद है ना, विजातीय पद ना तो जुड़ते हैं और ना ही घटते हैं। ठीक है, अगला देखिएगा सेकंड। सेकंड दोस्तों यदि आपसे कह देता है यहीं पर कहता टू एक्स प्लस का सेवन वाई तथा थ्री एक्स प्लस का फाइव वाई को जोड़िए, तो जैसे मैंने किया ऐसे करिएगा। इसका उत्तर दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ठीक है, अगला सेकेंड के बाद दोस्तों थर्ड देखिएगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों आपसे कहता है, ध्यान से, आपसे कहता है एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स माइनस का थ्री तथा फाइव एक्स माइनस का सेवन को जोड़िए, फाइव एक्स माइनस सेवन को जोड़िए। देखिए कैसे जोड़ेंगे, एक्स स्क्वायर है प्लस का फाइव एक्स है माइनस का थ्री, प्लस लगा लिया, five x minus seven, five x minus seven को हमें जोड़ना है। तो क्या किया, x square plus five x minus three plus का फाइव एक्स माइनस सेवन, तो देखने में जो एक जैसे लगेंगे उसको साथ में कर लेंगे। तो क्या एक्स स्क्वायर देखिए यहाँ है, क्या कहीं एक्स स्क्वायर है, नहीं है, कोई बात नहीं, पहले लिख दिया। उसके बाद देखिए फाइव एक्स यहाँ पर है और यहाँ पर कितना है, प्लस का फाइव एक्स यहाँ पर भी है, तो प्लस का फाइव एक्स को कर लिया। फिर जो नंबर बचेंगे डिजिट उनको एक साथ में कर लेंगे, माइनस का थ्री माइनस का सेवन, डिजिट को एक साथ में करेंगे। आप बहुत ध्यान समझिएगा, यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर आ गया, इसको स्क्वायर कर ले तो पाँच एक्स प्लस पाँच एक्स, दोनों प्लस के साइन, जब भी दोनों प्लस का साइन होते हैं तो नंबर जुड़ जाते हैं और साइन भी प्लस का आता है, तो पाँच एक्स प्लस पाँच एक्स यानी कि दस एक्स हो जाएगा। यहाँ देखिए माइनस माइनस है, तो दोस्तों जब भी दो डिजिट माइनस की होती है तो जुड़ जाती है आपस में, पर साइन माइनस का ही आता है, या कहीं जो डिजिट बड़ी होती है उसका साइन आता है। तो तीन सात दस हो जाएगा, माइनस का दस आ जाएगा, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। तो कितना आसान है, इसमें कुछ करना नहीं है, बस एक बार समझना है, यदि एक बार आप अच्छे समझ गए तो फटाक से कर भी ले जाएंगे। अगला तीसरे के बाद चौथा देखिएगा, रैप करो। फोर्थ नंबर दोस्तों आपसे कह रहा है एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस का टू तथा एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स को जोड़िए। चलिए इसको जैसे मैंने इसको किया वैसे करिएगा, इसका उत्तर दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इस टाइप के प्रश्न दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला देखिएगा, चौथे के बाद दोस्तों पांचवा, पांचवा प्रश्न दोस्तों आपसे कहता है थ्री एक्स प्लस का फाइव वाई माइनस का सेवन तथा फोर एक्स माइनस का सिक्स वाई प्लस का थ्री को जोड़िए। अब ध्यान समझिए कैसे जोड़ेंगे इसको, बहुत ध्यान समझिएगा। आपसे कह रहा है three x square plus five y minus seven तथा four x minus six y plus three को जोड़िए, तो थ्री एक्स हो गया प्लस फाइव वाई हो गया माइनस का सेवन हो गया, ठीक। फिर बीच में लगा लिया प्लस जोड़ने के लिए प्लस हो गया, फोर एक्स हो गया माइनस का सिक्स वाई प्लस थ्री हो गया, ठीक है। Three x plus five y minus seven plus का four x minus six y plus three हो गया। अब बहुत ध्यान समझिएगा, सजातीय पदों को एक साथ में कर रहे हैं, यानी देखिए यहाँ थ्री एक्स है यहाँ फोर एक्स, इनको एक साथ में कर लेंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा और प्लस का फोर एक्स हो गया। देखिए प्लस का फाइव वाई हो गया और माइनस का सिक्स वाई हो गया, माइनस का सेवन प्लस का थ्री, ठीक है। समझ पा रहे कि नहीं? क्या प्लस का थ्री एक्स हो गया प्लस का फोर एक्स हो गया, प्लस का फाइव वाई हो गया माइनस का सिक्स वाई हो गया और माइनस का सेवन प्लस का थ्री हो गया। मैंने कहा देखने में जो एक जैसे लगते हैं उनको साथ में कर लें। अच्छा constant टर्म जो अचर पद होंगे उनको भी साथ में ही करेंगे, ठीक है। अब ध्यान समझिए, थ्री एक्स प्लस का फोर एक्स तो तीन और चार सात एक्स हो गया। देखिए यहाँ प्लस का फाइव वाई माइनस का सिक्स वाई, तो एक प्लस का साइन एक माइनस का साइन, जब भी एक प्लस का साइन मिले एक माइनस का साइन मिले, ऐसी कंडीशन में वो दोनों डिजिट होती हैं वो घट जाती हैं और साइन उसका आएगा जो बड़ा होगा। देखिए पाँच छः, तो यानी कि छः में से पाँच को घटा दीजिए बचेगा एक, और एक बचेगा और कितना, ये देखिए छः जो है माइनस का है, पाँच प्लस का, तो बड़ा कौन छः, छः के पहले माइनस का, इसलिए खाली माइनस का वाई बचेगा। यहाँ देखिए माइनस का सात प्लस का तीन, एक माइनस का होगा एक प्लस का हो, या एक प्लस का हो एक माइनस का हो, ऐसी कंडीशन में डिजिट घटती ही है, घटा देंगे उनको और जो बड़ा होगा उसका चिन्ह आएगा। देखिए सात है तीन, सात में से तीन जगह चार, बड़ा सात इसलिए माइनस का चार हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सेवन एक्स माइनस का वाई माइनस फोर, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। तो कुछ बहुत कठिन प्रश्न नहीं है, पर इनको एक बार अच्छे से आप समझ जाइए तो आसानी से कर ले जाएंगे। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? अगला देखिएगा, पांचवें के बाद छठा नंबर क्वेश्चन, सिक्स नंबर देखिएगा। छठा नंबर दोस्तों आपसे कह रहा है सिक्स नंबर, और ध्यान से कह रहा है माइनस का एक्स क्यूब प्लस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का फाइव तथा तथा ध्यान समझिएगा, तथा फाइव एक्स क्यूब प्लस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का सेवन को जोड़िए को जोड़िए ठीक है, ऐसे लिखने या वैसे लिखने बात एक ही, को जोड़िए। ध्यान समझिए कैसे करेंगे इसको। आपसे कह रहा है कि माइनस का एक्स क्यूब लिख लेते हैं और प्लस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का फाइव, इसको जोड़ना है इसलिए तथा की जगह प्लस लगा लिया, और क्या फाइव एक्स क्यूब प्लस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस सेवन। बहुत ध्यान समझिएगा। अब जो देखने में एक जैसे, देखिए देखने में वैसे सब जगह एक्स ही एक्स नजर आ रहा है आपको, यानी यहाँ यहाँ छोड़कर एक्स नहीं, बाकी सब जगह एक्स नजर आ रहा है। पर मैंने बताया है क्या है कि जो चर है उनकी घात समान होनी चाहिए। तो जिनकी घात एक जैसी देखने में लग रही है, variable तो सेम है ही है, पर जिनकी घात एक जैसी देखने में लग रही है उनको साथ में करेंगे। देखिए माइनस का एक्स क्यूब यहाँ पर है और यहाँ पर देखिए प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर हो गया, इसको फाइव एक्स क्यूब हो गया, इसको एक साथ में कर लिया। उसके बाद देखिए प्लस का टू एक्स स्क्वायर हो गया, इसके बाद देखिए इसका जोड़ेगा कहाँ है, प्लस का फोर एक्स स्क्वायर, एक जैसा है कि नहीं, माइनस का सेवन एक्स अपनी जगह पर हो गया और माइनस का एक्स अपनी जगह पर हो गया, मतलब उठा के यहाँ पर आ गया, प्लस का फाइव बचा रखे और माइनस का सेवन। देखिए जितने टर्म ऊपर होंगे इतने टर्म नीचे भी हैं। देखिए यहाँ दो दो चार दो छः और दो आठ टर्म है, यहाँ देखिए दो दो चार दो छः दो आठ टर्म है, है कि नहीं। अब सॉल्व करेंगे, देखिए इसको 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 और इसको सॉल्व कर लेंगे। ध्यान समझिए कैसे सॉल्व होगा।
माइनस का एक्स क्यूब प्लस का फाइव एक्स क्यूब है। अब माइनस का एक्स क्यूब प्लस का फाइव एक्स, मैंने अभी बताया जब एक प्लस का होगा तो माइनस का तो हमेशा घट जाएगा, तो यहाँ एक है भाई, जब कुछ नहीं तो वन तो माना ही जाएगा, मल्टीप्लाई वन है, यहाँ फाइव है, तो यानी कि फोर एक्स क्यूब बचेगा, प्लस का कि माइनस का, तो आप कहेंगे सर प्लस का बचेगा। क्यों? क्योंकि देखिए प्लस वाला बड़ा है, पांच बड़ा है, पांच के पहले प्लस है। आगे साल पर इसको देखिए यहाँ तो स्पष्ट प्लस का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर, दोनों प्लस किया तो जाहिर सी बात जुड़ ही जाएंगे, और प्लस का ही साइन आएगा, सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो चार छः हो जाएगा। यहाँ देखिए दोनों माइनस के हैं, जब दोस्तों दोनों माइनस के होंगे तो दोस्तों क्या तब भी जुड़ेंगे, जब दोनों प्लस के होंगे तब भी जुड़ेंगे, और जब दोनों माइनस के होंगे तब भी जुड़ेंगे। पर जब दोनों प्लस के होंगे तो प्लस का साइन आएगा, और जब दोनों माइनस के होंगे साइन माइनस का आएगा, पर जुड़ जाएंगे। ठीक है, तो सात यहां पर, यहां पर एक, सात एक आठ एक्स हो गया, और कितना प्लस का पांच और माइनस का सात, यानी कितना आप देखिए एक प्लस का एक माइनस का, मैंने पहले भी बताया जब एक प्लस का एक माइनस का तो हमेशा घटेगा, बड़ी डिजिट से छोटी डिजिट को घटा घटा दीजिए, तो सात में से पांच जाएगा दो, ये तो क्लियर। पर साइन किसका लगे, समस्या यहां पर आ जाती है, तो जो अंक बड़ा हो उसके पहले जो साइन लगा हो, देखिए सात बड़ा, सात के पहले माइनस लगा, इसलिए माइनस आ गया, ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। अच्छा अब और इसमें कुछ सॉल्व हो सकता है? हाँ हो सकता है, देखिए मैंने तो फाइनल आंसर लिख दिया, पर इसको अभी और सॉल्व कर सकते हैं। क्यों? देखिए यहां देखिए सब में देखिए दो कॉमन मिल रहा, तो सब में जब दो कॉमन मिल रहा तो दो कॉमन ले लो, तो दो मिलेगा तो यहाँ क्या जाएगा, दो दूना चार एक्स क्यूब, दो तीन छः थ्री एक्स और कितना नहीं हाँ थ्री एक्स और दो चक्कू आठ फोर एक्स और माइनस का वन। ये भी दोस्तों आप आंसर लिख सकते हो, वैसे यहाँ भी लिख देंगे तो काटेगा नहीं, फिर कोशिश करिए यदि कॉमन मिल रहा तो आप कॉमन जरूर ले लीजिए। ठीक है, चलिए नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, छठे के बाद दोस्तों सातवां, सेवंथ नंबर दोस्तों आपसे कहता है, देखिए सातवां नंबर कह रहा है टू एक्स क्यूब प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स और माइनस का फाइव या सेवन तथा तथा माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स और प्लस का फाइव प्लस का फाइव को जोड़िए। अब जैसे किया वैसे करिएगा। देखिए यहाँ एक्स क्यूब है पर इसमें एक्स क्यूब नहीं, तो इसको सिर्फ हम नोट कर लेंगे, ये चलता रहेगा लास्ट में, बाकी जो सजाती देखने में जैसे लगेंगे उनको पास पास कर लेंगे, बाकी चलता रहेगा। ऐसा प्रश्न तो मैंने कराया नहीं इसके पहले अभी। चलिए इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगला देखिएगा, सातवें के बाद आठवां, एट्थ नंबर दोस्तों आपसे कह रहा है x plus seven y minus का एट जेड तथा तथा एट जेड माइनस का सेवन वाई माइनस के एक्स को जोड़िए। अब ध्यान समझिए कैसे करेंगे इसी प्रश्न को। आपसे भैया कह रहा है क्या, x plus seven y minus eight z तथा eight z minus seven y minus x को जोड़ना है। तो दोस्तों सबसे पहले नोट कर लें, तो x plus का सेवन वाई माइनस का एट जेड हो गया, जोड़ना है, जोड़िए कहा है तो बीच में प्लस लगा लिया, एट जेड हो गया माइनस का सेवन वाई हो गया माइनस का एक्स, सजातीय पदों को एक साथ में कर लें। तो देखिए यहाँ प्लस का एक्स है, ये माइनस का एक्स एक साथ में हो गया, यहाँ प्लस का सेवन वाई है, ये माइनस का सेवन वाई एक साथ में हो गया, ये माइनस का एट जेड हो गया और ये प्लस का एट जेड हो गया। देखिए सेम सेम। अब इन दोनों को थोड़ा सॉल्व करिए, इन दोनों को इन दोनों को इन दोनों को देखने में एक जैसे हैं। आप सॉल्व करेंगे आपको पता है एक्स में से एक जाएगा तो जीरो बचेगा, मैं बीच में प्लस प्लस लगा लिया, एक्स सेवन वाई में से सेवन वाई जाएगा तो कितना बचेगा, जीरो बचेगा। और यहाँ बीच में देखिए, अच्छा यहाँ पर बीच में, अच्छा अच्छा ठीक है, अब देखिए यहाँ पर माइनस का एट, यहाँ कुछ जीरो जीरो बचेगा। अब देखिए ये भी जीरो बचा है कि यहाँ पे देखिए माइनस का एट जेड प्लस का एट, ये भी दो सौ जीरो, सारे जीरो बचेंगे। यदि हम सब में बीच में प्लस लगा लें तो सारे जीरो ही तो बचेंगे। अब यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, तो दोस्तों बचेगा खाली क्या, जीरो ही तो बचेगा। भाई इसको सॉल्व किया तो जीरो आया, इसको सॉल्व किया तब भी जीरो आया, इसको सॉल्व करेंगे तब भी सारा तो जीरो जीरो आ रहा है, यानी कि फाइनल आंसर हमारा जीरो ही आ गया। भाई इसमें घटाया जीरो, इसको भी जीरो, इसको भी जीरो, तो सारा जीरो जीरो हो जाएगा कि नहीं, तो जीरो आ गया। चाहो तो इसको इस, इस तरीके से काट भी सकते हैं, इसको भाई माइनस एट जेड को प्लस एट जेड से काट दें, प्लस का सेवन वाई को माइनस का सेवन वाई से काट दें, इसको इससे काटें, इसको इससे काटें और इसको इससे काट सकते हैं, या घटा के सीधे जीरो आंसर ले सकते हैं। तो इस तरीके से भी दोस्तों कंफ्यूज करने के लिए कि आप कंफ्यूज हो जाएं कि ये जीरो जीरो कहाँ से आ गया, हमें तो जोड़ना था तो ज़्यादा मिलना चाहिए, तो पता चला इस चक्कर में आप गलत करे बैठे हैं। चलिए आठवें के बाद नवा नंबर देखिएगा, नाइन्थ। नाइन्थ दोस्तों कह रहा है, ध्यान से, नाइन्थ नंबर दोस्तों आपसे कह रहा है सिक्स वाई प्लस का एट जेड माइनस का एक्स तथा टू एक्स प्लस का सेवन वाई माइनस का एट जेड को सरल कीजिए, या को जोड़िए, सरल कीजिए नहीं, को जोड़िए। तो दोस्तों जैसे इसको किया वैसे जोड़िएगा, ठीक है, बीच में प्लस लगा के देखिएगा और इसका आंसर जरूर दीजिएगा। एक प्रश्न और देख लीजिए, दसवां क्वेश्चन, टेंथ नंबर दोस्तों आपसे कह रहा है कह रहा है माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स और माइनस का सेवन तथा इलेवन एक्स क्यूब प्लस का इलेवन एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स प्लस का टू को जोड़िए। अब ध्यान समझिए कैसे करेंगे, वैसे कर लेंगे मुझे उम्मीद है। आज की क्लास सबसे आसान क्लास आपको लग रही होगी, पर यदि बेसिक चीज़ नहीं पता होगी जोड़ना तो अच्छे से, तो ये भी कठिन भी लग रही होगी, और इसीलिए मैंने क्या शुरुआत में ही आपको अच्छे से सिखा दिया कैसे क्या करना है। देखिए इसको नोट कर लिया, तथा लगा जोड़ी लगा, इसलिए प्लस लगा लिया यहाँ पर, ग्यारह एक्स क्यूब हो गया, प्लस का ग्यारह एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का थ्री एक्स हो गया, प्लस का टू हो गया। अब ध्यान से समझिएगा, जो देखने में जैसे उसे पास कर लें। पहली बात तो देखिए सबसे बड़ी घात किसकी है, ग्यारह एक्स क्यूब, इसको सबसे पहले लिख दें। क्या इसका कोई जोड़ीदार है? तो जोड़ीदार तो कहीं नहीं मिल रहा, बात खत्म, इसको लिख लेंगे सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, देखिए माइनस का एक्स स्क्वायर इसको लिखा, उसके बाद प्लस का ग्यारह एक्स ग्यारह एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस का फाइव एक्स इसको लिख लिया और माइनस का थ्री एक्स इसको लिख लिया, माइनस का सेवन हो गया, प्लस का टू हो गया, सारे पद हो गए। देखिए दो दो चार दो छः एक सात पद है, दो दो चार दो छः एक सात पद हो गए, ठीक है। अब ध्यान समझिएगा, ग्यारह एक्स एक्स क्यूब हो गया, क्योंकि इसका सजातीय पद कोई है ही नहीं तो इसको ऐसे लिखेंगे, इसको सॉल्व करेंगे माइनस का एक्स स्क्वायर इसको और इसको इसको, तो माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का ग्यारह एक्स यानी कि प्लस का दस एक्स स्क्वायर हो गया। आप तो समझ गए होंगे कि नहीं। यहाँ देखिए प्लस का फाइव एक्स माइनस का थ्री एक्स यानी कि प्लस का टू एक्स, क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का घटेगा, जो बड़ा उसका साइन आ जाएगा, और माइनस का सेवन प्लस का टू यानी कि प्लस का फाइव की माइनस का फाइव, बताइए माइनस का सेवन प्लस का टू, तो आपको पता है घटेंगे पर साइन किसका आएगा, जो बड़ा होगा, क्योंकि माइनस इसलिए हम माइनस आ जाएगा। तो इस चीज़ को विशेष कर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए ये हमारा फाइनल आंसर आ चुका, नोट कर लीजिए फटाफट। तो दोस्तों आज की क्लास में यहीं तक रखते हैं, अब हमारी आपकी मुलाकात अगले लेक्चर में होगी, ठीक है। आप सभी मित्र इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ज़रूर शेयर कर दीजिए, इतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए जिससे यह वीडियो सभी मित्रों तक पहुंच सके, ठीक है। तो अब हमारी मुलाकात आपकी कब होगी, अगले लेक्चर में होगी। तब तक के लिए आप सभी मित्र स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।